हमारे साथ रामायण के राम जो सीरियल आया था, अरुण गोविल जी हमारे साथ मौजूद है और मेरठ से वो चुनाव लड़ रहे हैं। कैसा रहा उनका चुनाव, किस ढंग से देखते हैं और क्या-क्या चीजें उनके सामने रही इस चुनाव के दौरान, उन सब पे बात करने के लिए खुद अरुण गोविल जी हमारे साथ मौजूद हैं। अरुण जी, आज तक में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
आप रामायण के जो सीरियल था उसके राम, बहुत ख्याति, आपको ख्याति मिली उसमें पूरे देश भर में, पूरी दुनिया में, और फिर अब नेता बने हैं आप अभिनेता से, तो ये सफर कैसा रहा आपका?
हाँ, सफ़र दोनों सफ़र बहुत अच्छे हैं, वो भी बहुत अच्छा रहा और अब इसमें ट्रांजिशन हुआ है। ट्रांजिशन को थोड़ा सा समय ज़रूर लगता है, बट मैं पिछले 25-30 दिन से यहाँ हूँ, तो all is all has been well completely. बहुत पॉजिटिव है सारा कुछ और बहुत प्यार मिला है यहाँ सभी का, बहुत स्नेह है, उनका सम्मान है मेरे लिए उनके दिल में, और पहले भी मिलता रहा है, पर अब जो है वो चुनाव में आने के बाद बहुत ज़्यादा उन, उनका सम्मान हो गया है, मतलब जो मेरे लिए, मेरे प्रति है, तो ये एक बहुत पॉजिटिव साइन है मेरे लिए।
एक श्रद्धा के तौर पे आपको देखा जाता था लोग, जहां भी आपको लोग देखते थे, एक आ, पूरा एक जो राम की तस्वीर आपके लोग देखते थे उस वक्त राम को देखते थे। अब नेता बनने के बाद क्या परिवर्तन आया?
नहीं, नेता बनने के बाद परिवर्तन नहीं आया उसमें। मैं वही कह रहा हूँ आपसे कि वो और ज़्यादा एनहांस हो गया, वो और ज़्यादा बढ़ गई है उनकी श्रद्धा, जो मैंने देखा, उनके चेहरों पर देखा, उनकी बातचीत में देखा मैंने, उनके व्यवहार में देखा मैंने, तो वो और बहुत ज़्यादा बढ़ गया है उनका।
अरुण जी, एक तरफ अयोध्या में राम मंदिर और एक तरफ रामायण सीरियल के राम, किस ढंग से इसको पूरा रिलेट करते हैं आप?
हाँ, रिलेट तो है बिल्कुल, और <clears throat> मुझे लगता है इसके थ्रू एक संदेश भी है कि जो श्री राम है, वो जो हम जय श्री राम भी कहते हैं, तो वो हम ऐसे ही नहीं कहते हैं, we mean it. ये कोई पॉलिटिकल नारा नहीं है, ये उनके मन की श्रद्धा है। तो दोनों रिलेट तो करते हैं कहीं ना कहीं, definitely I am sure about it.
Arun ji, सिर्फ मेरठ ही नहीं, बीजेपी ने किसी न किसी उद्देश्य, मोटिव से एक मैसेज देने के लिए आपको उतारा होगा चुनाव में। राम मंदिर 500 साल के स्ट्रगल के बाद भव्य राम मंदिर, और दूसरी तरफ राम का अभिनेता जो उन्होंने सीरियल में काम किया, बहुत फेमस आप रहे, क्या उसका एक मैसेज देने की कोशिश आपको लगता है सिर्फ मेरठ में नहीं पूरी यूपी में इसका मैसेज आएगा?
हाँ बिल्कुल जाएगा, because देखिए पश्चिमी क्षेत्र से है ये, और पश्चिमी क्षेत्र की राजधानी आप कह सकते हैं कि एक तरह से मेरठ को माना जाता है, सबसे इम्पोर्टेंट सीट है। और वहाँ रामलला की घर वापसी हुई, यहाँ अरुण गोविल की घर वापसी हुई, जिस व्यक्ति ने रामलला का चरित्र किया था, तो कहीं ना कहीं दोनों चीज़ें रिलेट करती हैं, एंड I am sure इसके थ्रू मैसेज तो ज़रूर जाएगा।
बचपन आपका यहाँ बीता, मेरठ के आप रहने वाले हैं, और अब नेता पहले यहाँ से गए मुंबई अभिनेता और फिल्मों में तमाम सीरियल्स में काम किया, और अब नेता बनकर यहाँ लौटे हैं, तो क्या आपको लगता है कि जो मेरठ में आपका पूरी पृष्ठभूमि जो बैकग्राउंड आपकी रही है, और अब क्या आप उसको दोबारा से जी पाएंगे उस पूरे जीवन को?
नहीं, किस जीवन की बात?
मतलब जो बचपन आपका यहाँ बीता, अब दोबारा से अब आप आए हैं।
नहीं, जीवन अब जब उम्र का फर्क हो जाता है तो उस तरह का जीवन तो आप बचपन आप दोबारा तो कभी आता नहीं है लौट कर, है ना। बीता हुआ समय कभी नहीं आता हमारे पास लौट कर।
नहीं, मेरा सवाल ये था कि क्या आप अपने जो लोग हैं यहाँ पे, जब आप शुरू में रहे थे और अब उन लोगों के बीच आए हैं, तो क्या आप यहाँ पर रह करके उन लोगों के बीच में काम करेंगे?
बिल्कुल करूँगा, मैं बिल्कुल करूँगा। मैंने as I have always said it कि मैं, मेरी जन्मभूमि है, मैं इसको अपनी कर्मभूमि बना रहा हूँ और उसके लिए जो श्री नरेंद्र मोदी और श्री योगी जी ने जो विकास रथ चलाया है पूरे देश में, मैं उसको यहाँ लेकर आऊँगा और यहाँ की वो सभी बस्तियाँ, सभी तरह की बस्तियों से, दलित बस्तियों से, मलिन बस्तियों से, सभी से होकर गुजरेगा और मेरठ का विकास होगा।
जैसे आपने कहा कि विकास जो किया है योगी जी ने, मोदी जी ने, वो एक बड़ा मुद्दा तो है जो बीजेपी लेके जा रही है चुनाव में। साथ ही साथ आपको लगता है राम मंदिर भी एक मुद्दा है यहाँ पर?
नहीं, राम मंदिर अब मुद्दा नहीं है कहीं भी। राम मंदिर तो एक ऐसी घटना है जो हमारे जीवन में हो गई, हम अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानते हैं, बिकॉज क्योंकि राम हमारे जीवन का आधार है, हमारे संस्कृति है, हमारा गौरव है, हमारा स्वाभिमान है, सभी कुछ राम है। तो वो तो मुद्दा नहीं, वो तो हमारी आस्था है, हम उसको, हम सभी उसको नमन करते हैं।
अरुण जी जी।
विकास जो है वो बेसिकली एक प्रक्रिया है, उसकी कोई लिमिट नहीं होती। आप किसी भी चीज़ का कितना भी विकास कर सकते हैं और हर चीज़ को, जो हमारी समस्याएं भी होती हैं ना, जो जिनको हम छोटे-छोटे मुद्दे या लोकल मुद्दे कह देते हैं, वो भी विकास के अंतर्गत ही आती हैं। विकास का मतलब ये होता है कि हर दिशा में विकास हो, तभी उसको संपूर्ण विकास हम मान सकते हैं या विकास हम कह सकते हैं। तो वो मैं ज़रूर जो एज I said it कि श्री नरेंद्र मोदी ने जी ने जो ये प्रक्रिया शुरू की, योगी जी ने जो हमारे प्रदेश में ये प्रक्रिया शुरू की, हम उसको और यहाँ पर लेकर आएंगे और उसके, उसके थ्रू हम इसे आगे बढ़ाएंगे।
अरुण जी, आपने जो रामायण सीरियल था उसमें रावण का वध किया या राक्षसों का वध किया, एक चरित्र जो आपने राम का किया था, और अब आपके सामने जो है विरोधी पार्टियां हैं, तो कैसे उस अपने अंदाज में जो रामायण में किया था, चौपाई जो अक्सर आप बोलते रहे, तो यहाँ पर कैसे उसको आ, करेंगे?
नहीं देखिए, मैंने <clears throat> आ, रामायण की जो सबसे इफेक्टिव और जो आज तक जो चली आ रही है चौपाई, वो सबसे बड़ी चौपाई वही है, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए। तो मैं सिर्फ इस विषय में भी इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो मैं कह रहा हूँ वो मैं अवश्य करूंगा।
लेकिन उस वक्त भी आपके सामने विरोधी थे रामायण सीरियल में भी, और अभी भी विरोधी हैं, तो कैसे उसको चरितार्थ करेंगे आप?
प्लस माइनस तो देखिए जिंदगी में होता ही होता है, प्लस माइनस के बगैर कुछ नहीं होता। आई मीन इलेक्ट्रिकल चार्ज भी प्लस माइनस होता है तब हमारे पास बिजली पहुंचती है, तो वो होता ही होता है। उसका, उसको, उसका आ, सामना करने की हमारे अंदर शक्ति होनी चाहिए, बस दैट्स इट.
अरुण जी, एक सवाल बार बार विरोधी आपको टारगेट करते हैं कि ये तो मुंबईया है, फिर चले जाएंगे वोट मांग करके, जीत करके, यहाँ रहेंगे नहीं, तो आप किसके पास जाएंगे, तो आप कैसे जवाब देना चाहेंगे उनको?
देखिए, मैंने कहा है कि मैं यहाँ रहूँगा, मैं यहाँ के लोगों के लिए काम करूँगा, उसके लिए मुझे जो भी करना पड़ेगा वो मैं करूँगा। और अगर आप मेरी बात का यकीन कर सकते हैं तो अभी कीजिए, अब अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो भाई फिर ये समय बताएगा। पर मेरी भरसक कोशिश होगी कि मैं अपनी सामर्थ्य, सक्षमता, योग्यता के अनुसार जो मैंने बात, जो मैं कह रहा हूँ वो उस पर मैं खरा उतरूँ। मैं यहाँ के लोगों के लिए बहुत काम करूँगा, ये मेरी दिली इच्छा है।
अरुण जी, जाते जाते एक चौपाई आपसे सुना जाए। अक्सर मैंने देखा है कहीं भी आप जाते हैं मिलने के लिए लोगों को, या लोग सुनना चाहते हैं बार बार, एक वो चौपाई मैं आपसे, जब वो रावण का वध हो गया था और लक्ष्मण जी आ, उनके सिरहाने चले गए थे, तो आपने उनको जो, उस वक्त जो बोला था, हम चाहेंगे हमारे दर्शकों के लिए वो सुना दीजिए। अक्सर आप सुनाते हैं वो।
नहीं, वो एक बेसिकली ज़्यादातर जो एक अब राम और रावण के बीच का जो एक संवाद है वो मैं सुनाता हूँ बेसिकली बहुत ज़्यादा। और राम, भगवान राम पर मेरा इतना ज़्यादा विश्वास है कि मैं हर चीज़ अपना कर्म ज़रूर करता हूँ, मैं हर चीज़ उन पर छोड़ देता हूँ। तो उनको लेकर, उनके नाम को लेकर, क्योंकि कहते हैं राम से बड़ा राम का नाम, उनके नाम को लेकर एक दोहा है, वो मैं आपको सुनाता हूँ। राम नाम मणिदीप धरु जी ही देहरी द्वार, तुलसी भीतर बाहर हूँ जो चाहसी उजियार। इसका अर्थ यह है कि जिस तरह घर की डोरी पर दीपक रखने से घर के बाहर और घर के भीतर दोनों उजाला, दोनों तरफ उजाला हो जाता है, उसी तरह तू अपने मुख की ड्योढ़ी पर यानी अपनी जिह्वा पर राम नाम की मणि रख ले, तेरे भीतर भी उजाला हो जाएगा और तेरे बाहर भी उजाला हो जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद अरुण जी हमसे बात करने के लिए। ये थे अरुण गोविल जी जो मेरठ से बीजेपी के उम्मीदवार हैं। इनको पूरा विश्वास है कि इस बार वो मेरठ से चुनाव जीतेंगे। कैमरामैन संजीव कुमार के साथ अशोक सिंघल, मेरठ आज तक।